पूछनी कर दिया है। जोहार नमस्कार पिछले कुछ दिनों से लगातार तमिलाडू से वीडियोज वारल हो रहे हैं उसको लेकर पूरे देश का महल गरम हो गया है इस स्टेशनों पर भगदर मची हुई है इस स्टेशनों पर जो है सभी लोग आ गए है और बिहार जारखन उत्तर परदेश आने के लिए एकदम जैसे तैसे कोचा कोची करके आ रहे हैं लेकिन आपको बता दे कि यह जो मामला चल रहा है कि तमिल वाले लोग जो है हिंदी बोलने वाले लोगों को मार रहे हैं पीट रहे हैं काट रहे हैं वो सरसर गलत है, वो सारे वीडियो जूट है, वो सारे वीडियो फेक है और मैं कल से लेकर आज तक मैंने 200 लोगों से बात किया है जो चन्नाई में रहते हैं, तिरपूर में रहते हैं, कोईंबर टूर में रहते हैं और तमिलाडू के अलग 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 अरिया में रहते हैं, कोई गोरकपूर का है, कोई मुजफर पूर का है, कोई जारखंड का है, मतलब अलग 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 जगह के लोग है, जादा तर लोगों का यही कहना है, कि सर हम लोग ने भी मोबाइल में ही देखा है, किसी ने घटना हुई है किसी नहीं नहीं देखा है जब उससे पूछता हूँ तो कहता है कि सर आपके एरिया में कुछ हो रहा है क्या तो बोलता है हो रहा है तो आपने देखा है क्या आपके जानने वाले के साथ हुआ है क्या तो वो साब कहता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हुआ है हम लोग उ और अभी जैसा कि सभी जानते हैं कि होली का महल है इस वज़े से लोग भी होली में भी आ रहे हैं और वैसे भी डर क्यारा देखिए अफवाह जो है बिन बुलाया आ जाती है लेकिन सच को ढूंडना पड़ता है और सच को ढूंडने में मेहनत लगती है थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है और यहां आपके जारखंड बिहार उतर परदेश के लोग दिमाग नहीं लगाना चाहते हैं बस अफवाह चली आ रही है वीडियो को देख रहे हैं वो सच मन रहे हैं मैं आपको बता दूँ कि जो दो वीडियोज वाइरल हो रहे हैं जिसमें काटा जा रहा है जिसमें हत्या हुई है वो पुराने वीडियोज है और उसी वीडियो से क्लिप उठा के दैनिक भासकर, हिंदुस्तान, ABP News और बिहार का कुछ पतरकार है वो लोग भी वीडियो चला दिया और जबकि सरासर वो फेक वीडियोज है पुराने वीडियोज है मैं आपको बता दूँ कि एक हत्या का वीडियो वाइरल हो रहा है जानते है क्या है बिहार के युवक की हत्या हुई है आरोप है जारखंड के युवक पर मतलब जारखंड के युवक ने पिहार के युवक की हत्या किया क्योंकि है क्योंकि आवाईद संबंध को लेकर मतलब प्रेम का मामला था उस चीज को लेकर हत्या हुई है उस लड़के की दूसरा एक वीडियोज वारल हो रहा है कि हुआ है तो सब कर रहा हुआ है अरे लेकिन भाई तुम देखे हो हुआ है कि नहीं हुआ है तो नहीं देखे हैं हम मोबाइल पे सुने हैं तो हम अभी जो तीरपूर में पिछले 10 साल से रह रहे हैं उनसे मैंने रात को बात किया वो बताए मुझे कि कितना उनके घर वाले उनके घरवाले कितना परिशान है बोल रहे हैं कि आजाओ आजाओ लेकिन मामला कुछ और है पत्रकारों ने इतना ज़्यादा फ़वा फैला दिया है ये पत्रकार किसी पार्टी के मेंबर है किसी पार्टी से जुड़े हुए है और इनको उस पार्टी जो है पैसे देती है इस वज़े से ये लोग यहां वहां जाके वीडियो दिखा रहा है उसकी सच्चाई का मैं आपको भी बताता हूँ बहुत ही बड़ी ख़बर मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही इंट्रस्टिंग ख़बर दे रहा हूँ बिहार के रहने वाले हैं इनसे मैं बात करता और आपको मैं सुनवाता हूँ कि असली फ़वर क्या है ये अभी हलो भावकाल टीवी न्यूज शेनल से बोल रहा हूँ दादा आपका नाम क्या है मुंतुन कुमार जी आप चन्नाई में कहां से बोल रहे हैं आप तीरपूर से बोल रहे हैं आप मुंतुन जी रहने वाले कहां कया है मुझतवर कूर के रहने वाले हैं बिहार के ये वह दो हजयर बार से आप 10 साल हो गया तो आपके गाव के लोग पचास अदमी रते हैं तो जैसा कि कुछ दिनों से लगतार वीडियोज वारल हो रहे हैं इस्टेशन पर भागदल मचा हुआ है कि तिरपूर में बिहारियों को जारखंडियों को हिंदी बोलने वाले को ख़देडा जा रहा है मारा जा रहा है इसमें कितनी सच्चाई है अच्छा पूरी तरीके से अफवा है अच्छा यह बताइए कि आपके आपके सामने कोई घटना हुई है आपके जानने वालों के सामने कोई घटना हुई है क्या बिल्कुल नहीं जाएगा तो उसका जीवन कई से चलेगा बीना जाए हुई होई तो यहां पर कुछ नहीं है सब जितना भी हम बोलेंगे जितना भी चैनल वाले है आप करना चाहरे हैं कि जो सब वीडियौ जाल ढाए हुई फेिक वीडियौ है और इसको पूलिस ने भी खंडन किया है कि यह जो वीडियौस चल रहे हैं जो मारकाट वाले वीडियौस है वह पूरी तरीके से लिएक वीडियौ 2 कापी पुराना वीडियो है आचा तीरपू आपके साथ और भी बहुत सारे लोग हैं आपके मित्र यार दोस्त तो आप लोग के साथ कोई भेदभा हुआ है तमिल वालों के साथ कभी भी इसा कुछ भी नहीं होता है ऐसे भी मानिये तो बिहार में भी बेवरा है कि नहीं बिल्कुल है लेकिन उसके वजह से हम थोड़ी वहां से भाग जाएंगे अच्छा यह देखिए इस्टेशन पर बहुत सारा वीडियो जाकर लोग बना रहा है कि मारा जा रहा है काटा जा रह अच्छा मतलब आप चाहरा है कि वह सारा वीडियो फेक्ट वीडियो है और पूलीस ने भी इसको कहा है कि वह सारा फेक्ट वीडियो अच्छा ये बताए मुंचुन जी कि आप वहां पर क्या काम करते हैं एक्सपोर्ट लाइन में काम करते हैं तो अच्छा ये बताए कि अच्छा ये बताए कि जिसे आप आप काम करने जा रहे हैं लगतार अच्छा मतलब कोई ऐसा नहीं है अच्छा ये जब वीडियो वाइरल हुए भागदड मचा जिसमे भागदड के कारण तीन मार्च को एक बिहार के युवक की जान भी चली गी वैसाली का रहने वाला था वो हाँ मालूम है कि जारखंड के युवक ने बिहार के युवक की हतिया की हा वायद संबंध को लेकर आरोप है बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात सही है तो अच्छा ये बताए कि अभी कोई दिकत परशानी आपको है वहाँ पे अच्छा तामील वाला भी का रहा कि हम लोगो खुद मालूम नहीं कि क्या हो रहा है जी जी तो मुंचुन जी बात करने के लिए धन्यवाद अगर हो सके तो आप लोग वीडियो बना के हमें छोटा सा दे दीजे कि आप लोग कितने लोग काम कर रहे हैं कोई दिकत नहीं है जी ठीक है ठीक है मुंचुन ये धन्यवाद तो हमारे साथ अभी बिहार के मुझभरपूर के मुंचुन कुमार थे जो की तमिलाडू के तिरपूर में रहते हैं पिछले 10 वर्सों से 2012 से काम कर रहे हैं इनका कहना है कि पूरी तरीके से निरधार है पूरी तरीके से ये जो खबरे है अफवा है और अफवा फैलाने वाले कुछ पतरकार है पैसा कमाने के लिए वो लोग गूह में गिर जा रहा है और गलत सलत खबरे चला रहा है मैं और लोगों से बात किया हूँ, मैं एक हजार लोगों से बात किया हूँ कल से, मैं दो बज़े रात तक बात किया हूँ, किसी ने भी नहीं कहा है कि यहाँ पर बिहारीों को मारा जा रहा है, जहारखनीों को मारा जा है, अगर कोई कह भी रहा है, तो वो इस बेसिस पर कह र तमिलाडू में मामली की जाच करने उन्होंने भी कह दिया है पुष्टी कर दिया कि मामला सरा सर निराधार है गलत है ऐसा कुछ भी नहीं है देखिए जिस तरीके से स्टेशनों पर भीड दिखाई जा रही है तेवहार के मौसम में उससे ज्यादा भीड होती है और जो इस त मारा फरजी वीडियो देखके देखिए अफवाह जो है इस तरीके से फैलता है न उस अफवाह के जरोखे में सब लोग आ गए है और सब को लग रहा है कि मारा काटा जा रहा है किसी के सामने कोई घटना नहीं हुई है किसी के साथ कोई घटना हुई है किसी के जानने वाले के साथ घटना हुई है तो हमें बताए तो ये पूरी तरीके से गलत खबर है पूरा फ्वा है व्यूज चैनलों पर आ रहा है इस वज़े से लगातार यहां वहां जा कि वीडियो दिखा रहा है मैं आपको बता दूँ की चार-पांच पत्रकारों पर फैयार भी हुआ है और बड़े-बड़े पत्रकार है सोच लिजे फर्जी खबर फैलाने को लेकर फैयार हुआ है हो सकता हूँ चार दिन कंदर जेल में भी होंगे तो ये सबसे बड़ी खबर है आप बने रही है एक और लोगों से मैं बात करके आपको सुनवाता हूँ जय हिंद्वंदे मातरम जोहार जहार खंड